AMPRI का उद्देश्य है मटेरियल्स बेस्ड रिसर्च करना, एडवांस प्रोसेसेस जिससे कि नए नए मटेरियल्स बनते हैं उन पर रिसर्च करना। और ये AMPRI जो है CSIR की एक कंस्टिट्यूएंट लेबोरेटरी है। CSIR Council of Scientific and Industrial Research ये 1942 का इस्टेब्लिशमेंट है और इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, Vice President Honourable Minister Science and Technology हैं और हमारे डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर शेखर सी मांडे। मैं यहाँ पे AMPRI का डायरेक्टर हूँ और हमारा जैसे उद्देश्य बताया कि मटेरियल्स पे रिसर्च करना, जितने भी एडवांस मटेरियल्स हैं जिससे कि हम जो एग्जिस्टिंग मटेरियल्स हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ बढ़ा सकें, नए मटेरियल्स बना सकें और उसको और इकोनॉमिक बनाएं जिससे कि हम टेक्नोलॉजीज़ कंट्रीब्यूट कर सकें इस देश के लिए और दुनिया के लिए।
जी जी। ये बताएं कि आप किस तरह की एक्टिविटीज़ यहाँ पर ऑर्गेनाइज़ करवाते हैं और मौजूदा समय में यहाँ पर क्या आयोजित हुआ है?
देखिए, हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं एम्प्रीज AMPRI की मटेरियल्स में, वो light weight metallic materials, radiation shielding materials या cement free concrete material, hybrid green composite material और water resource management, rural technology, nano materials, ये हमारी एक्टिविटीज़ हैं जो हम रिसर्च करते हैं और इन्हीं से बेस्ड हम जो है यहाँ पे नए नए प्रोग्राम्स आयोजित करते हैं। हाल ही के दिनों में स्किल डेवलपमेंट में हमने काफ़ी प्रोग्राम अरेंज किए। जिज्ञासा में स्कूल के बच्चों को हम यहाँ पे ले आए और उन्हें हमने लैब्स दिखाई, उन उन पे साइंटिस्ट ने, फैकल्टीज़ ने लेक्चर किए। और अभी जो हमारा एक प्रोग्राम जो चल रहा है तेरह से पंद्रह फरवरी, ये है Conference on Fly Ash Utilization and Green Building Materials. तो फ्लाई ऐश जो है ये एक वेस्ट है और AMPRI की ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है वेस्ट टू वेल्थ। जितने भी वेस्ट मटेरियल्स हैं जो मटेरियल्स इंडस्ट्रीज से निकलते हैं बेसिकली, या एग्रो वेस्ट होते हैं एग्रीकल्चर से निकलते हैं, या मार्बल वेस्ट है, स्टोन वेस्ट है, ये सारे जो वेस्ट मटेरियल हैं जो मिलियंस ऑफ टन्स अवेलेबल हैं और ये निकलने ही निकलने हैं, चूँकि ये किसी किसी प्रोडक्ट के बाई प्रोडक्ट हैं और ये वेस्ट हैं। अब इंडस्ट्रीज़ को नहीं पता रहता कि इसका क्या करें, नए नए सॉल्यूशंस निकल रहे हैं और जिसमें हमारा कंट्रीब्यूशन भी काफ़ी अहम है। तो फ्लाई ऐश का जो है ये थर्मल पावर प्लांट से निकलती है और ये मिलियंस ऑफ टन्स निकलती है। इसके कुछ उपयोग निकले हैं और हम लोग भी इसका उपयोग कर रहे हैं। जैसे हमने सीमेंट फ्री कंक्रीट बनाया, उसमें टेट्रापॉड्स बनाए, पेवर ब्लॉक्स बनाए और कंपोजिट्स बनाए। जो जो ये प्रोडक्ट्स हैं, सीमेंट फ्री कंक्रीट है तो हम सीमेंट की जगह उसको यूज़ कर सकते हैं। सी ओ टू इमिशन जो है, जो कि हानिकारक है इन्वायरमेंट के लिए, 80 परसेंट वो कम कर सकते हैं और इकोनॉमिक रेट पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो बेटर हैं। इसका जो क्योरिंग टाइम है वो कम है, 48 आवर्स में ये स्टेबल हो जाता है। इसकी हमने रोड्स के डिमॉन्स्ट्रेट डिमॉन्स्ट्रेशन किए हैं, इसकी हमने Technology भी ट्रांसफ़र करी है। तो ये फ्लाई ऐश का यूज़ है। रेड मड का इसी तरह यूज़ होता है, जो कि हमारे जो एल्यूमिना इंडस्ट्रीज़ हैं उसका बाई प्रोडक्ट है और वो फिर मिलियंस ऑफ टन्स है। तो इस तरह के जो प्रोडक्ट्स हैं, मटेरियल्स हैं, उनका हम प्रोडक्ट बनाते हैं और फिर उसकी Technology ट्रांसफ़र करते हैं। हमने रेड मड से बेस्ड रेडिएशन शील्डिंग टाइल्स बनाई हैं, non toxic lead free radiation shielding tiles, जो कि अभी हमने एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री को वो दिया है और जल्दी ये टाइल्स जो हैं जो हॉस्पिटल्स में लगेंगी। अब इसमें जो प्रेजेंटेशंस हो रहे हैं वो भी अलग अलग तरीके के हैं, क्योंकि सबका सहयोग चाहिए कि एक जो एक वेस्ट है वो लैब टू लैंड कैसे जाए। उसमें खाली साइंटिस्ट का कंट्रीब्यूशन सफिशिएंट नहीं है ना, उसमें इंडस्ट्रीज़ वालों को भी जुड़ना है, क्योंकि जो मैन्युफैक्चरर है वो इंडस्ट्री है और इंडस्ट्री को पता है कि यूज़र की रिक्वायरमेंट क्या है, किस तरह का प्रोडक्ट जो है वो मार्केट में जाएगा, तो इसलिए सबका जुड़ना ज़रूरी था। एंड then legal issues क्या होंगे इसमें, लीगल इश्यूज़ भी होते हैं ना, तो उससे भी रिलेटेड लेक्चर्स हैं। तो एक ये कंप्लीट पैकेज है फ्लाई ऐश यूटिलाइजेशन पे, जो कि इस तीन दिन की कॉन्फ्रेंस में डिस्कस होगा और फाइनली कंक्लूडिंग सेशन में हम कुछ रिजोल्यूशन लेके आएंगे। जो गवर्नमेंट एजेंसीज हैं जहां पॉलिसीज डिसाइड होती हैं, उनको हम एटलीस्ट सजेस्ट करेंगे कि इस तीन दिन की कॉन्फ्रेंस में ये हमारे यहाँ ये डिसाइड हुआ है और इस पर आप देखिए कैसे इम्प्लीमेंटेशन हो सकता है। तो आपके माध्यम से ये बात लोगों तक पहुंचेगी। धन्यवाद।